हेलो गाइज वेलकम टू फराजैनमेंट यूट्यूब चैनल जो हमारा है आप लोग इस पर कॉंटिन्यू देखते हो हमारी वीडियो इलेक्ट्रोनिक्स नई नई वाशिंग मशीन फ्रिज एलेक्ट्रोनिक्स से रिलेटेड बहुत सारे कंटेंट आपके लिए अल्वेज ल आना जाता है अब इसकी एक 7.2 kg में बहुत लेटेस मशीन आई है जो कुछ अलग है जो आप देख सकते हो हमारा सामने तो आज इसी के बारे में पूरा वीडियो हमारा होने वाला है तो गाइस सब्स्क्राइब जरूर कर दिएगा और लास तक हमारे बने रहेगा वीडियो में तो आई आए वीडियो शुरू करते हैं आज कि इस वीडियो में आप देखने वाले हैं एस सुप्रीम प्लस जो मॉडल होता है वर्पूल कंपनी का वर्पूल जैसा ब्रैंड जो बहुत पुराना ब्रैंड है इलेक्ट्रोनिक्स के मामले में वर्पूल प्लस जो 7.2 kg म आता है दो colors में आता है red और gray आज हम gray वाले model का demo और details आपको बताने वाले हैं जो यह machine आप देख रहे हो हमारे सामने रखी है बहुत long lasting और बहुत अच्छी machine है और दूसरे brand से कुछ अलग हटके होती है क्योंकि इसका जो look होता है वो कुछ अलग तरीके से आता है round में इसका wash tub होता है round में gold tub होता है और generally machine हो में आपने देखा होगा चौक और तरह का drum होता है इसमें round color का drum होता अभी इसकी पूरी deeply आपको detail भी देंगे सब कुछ पताएंगे इसके बारे में आई ले लेते हैं सबसे में इसका एक look और आपको दिखा देते हैं कि नस्दीक से कैसी दिखती है कर्यार करता है गाईज वर्पूल की वाशिंग मशीन जो अभी आपने लुक देखा कितनी अट्रेक्टिव और कितनी अलग तरह की यूनिक डिजाइन है इसकी गोल्ड टब में आती है राउंड में और ग्रे कलर का पूरा उपर इंटीरियर है एक और कलर इसके अंदर आता है रेड कलर अप गाईज इसकी टिटेल्स आपको बता देते हैं ये पैनल जो आपका फ्रेंडली है हमेशा हर वाशिंग मशीन पर यहीं पर होता है इसका पैनल कुछ मशीनों में पूरा पैनल होता है लेकिन इसमें कमपनी ने टब इसका एरिया बड़ा करके दिया है आपको क्वालिटी दी है इस मशीन के बारे में जो आप सामने फ्रेंट पैनल देख रहे हो कितना अच्छा डिजाइन बना हुआ है सबसे पहले इसमें बता देते हैं आपको जनरली मशीनों के अंदर यहां पर वाश टाइमर होता है अभी हमने आपको बताया यहां पर इसके अंदर टाइप सेलेक्ट करने का दिया है अगर आप जादा कपड़े डाल रहे हो तो हैवी पर रहेगा आपका मोड़ अगर आप मीडियम नॉर्मल कपड़े डाल रहे हो तो यहां पर रहेगा और बहुत जेंटल अगर उनी कपड़े या कुछ ऐसे सेंसिटिव कपड़े हैं तो आपको डेलिकेट पर रहना है, बहुत नॉर्मल वॉष करेगी मशीन आपकी तीन तरह के आपको इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं इसके बाद आजाता है वाश टामर उसके लिए जिससे कपड़े आपके बहुत अच्छे साफ होते है फिर इसके आजाता है आपका drain selector drain जो पानी गंदा निकलता है जब कपड़े आपके धुल जाते है wash timer में यहाँ पे आप निकाल सकते हो drain करके फिर इसको वापस करके आप इसको सुखा सकते हो देन आप कर सकते हो यहाँ पे spin timer यह dryer जो लिखा हुआ यह spin होता है dryer जहाँ पे कपड़े dryer होते हैं आपके पांच मिनट का timer होता है एक बार आप इधर से कपड़े दूल के इधर transfer कर दोगे और पांच मिनट का इसको लगा दोगे तो पांच मिनट के अंदर आपके कपड़े पूरे सूख जाएंगे और आपके iron करने वाले मिल जाएंगे आपको तो यह जनरली जो नॉर्मल features हैं वो सारे features इसके अंदर company देती है कुछ features है auto restart का जैसे आपकी light चली गई दूलते दूलते कपड़े तो अपने आप restart हो जाएगी जब light आएगी यह feature कुछ अच्छा feature माना जाता है कई बार इसकी demand हमारे customers और subscriber करते हैं और timer buzzer इसके अंदर होता है जो जनरली एक option है कई सारी जो premium machine आपको उसमें मिल जाता है buzzer जब wash पूरा हो जाता तो buzzer बच जाता है soak system अभी हमने में पानी आपका जाएगा rinse करते टाइम तो आएए करीब से दिखा देते हैं आपको इसका wash tub wash tub गाईस आप देख रहे होगे इसका जो cover होता है यह कुछ अलग तरीके का बना होता है fiber भी है इसके अंदर glass भी है transparent भी है fiber का तो यह कुछ अलग तरह से जनरली मशीनों से अलग आपको मिल जाता है आएए दिखा देते हैं इसके अंदर का यह जो tub आप देख रहे हो tub आपको जो मिल जाता है कुछ अलग तरह का deep tub मिलेगा 7.2 kg की मशीन में जनरली इतना बड़ा tub नहीं मिलता आपको तो इसके अंदर deep tub आपको मिल जाता है यह होता है आपका spin का कैप जिसके अंदर आप spin में कपड़े इधर रखके शुखाते हो यह होता है इसका user manual इसके अंदर बहुत सारी बाते लिखी हैं आप आराम से use कर सकते हो यह होता है इसका inlet pipe जो company आपको provide कराती है पानी डालने के लिए यह tub आप देख सकते हो तब का unique design है थोड़ा सा अलग है और यह जो filter लगे हुए normal जो गंदा गंदी गई आपकी जो कपड़ों के अंदर से निकलती है उसके लिए filter होता है यहाँ पे आपको दो अलग तरह के brushes दिख रहे होंगे यह वरफुल के अंदर आपको ही मिलते हैं brush लगे होते हैं जो कपड़े इससे रगड़ते हैं वो काफी अच्छे साफ होते हैं और brush आपको यह दो मिल जाते हैं बाकी जनरली नॉर्मल मशीनों की तरह ही इसका भी working है बस इसमा थोड़ा सा quality अगर अच्छी आ जाती है क्योंकि round tub आपको मिलता है company की तरफ से तो round tub के अंदर कपड़े बहुत अच्छे move करते हैं और गंदगी जो होती है वो आपकी बहुत अच्छी निकल जाती है अब आईए wash के बाद से transfer हो जाते है spin tub में spin tub में आपको दिखा देते हैं इसके spin tub के भी ढखकन कुछ अलग तरह का जनरली मशीने spin का cover यहां से open होता है फ्रेंट से लेकिन इसका जो spin का ढखकन है जो काफी अच्छी है 7 kg की मशीन के साफ से 7.2 और नॉर्मल साइक जो आपको spin का मिलता है system वो मिल जाता है 5 year warranty का company sticker लगा के देती है 5 year warranty आपको wash motor पे so guys जैसा आपको बताया इसके बारे में इसके जो आपको drum दिखाया spin का दिखाया wash का अंदर deep drum दिखाया जो deep बहुत जादा बना हुआ goal तरह का इसके अंदर option मिल जाता है आपको जो और किसी brand में नहीं मिलता है तो ये कुछ चीजे हैं जो इसको अलग तरह का बनाती है और इसके बाद जो इसके बाहरी outer जो features हैं उसमें आता है इसका caster wheel इसके पर company बहुत ज़्यादा गहां देते हैं इसको अलग से mention करके देती है इसमें होते हैं easy to use होता है इधर से उधर आपको ले जाने के लिए बहुत easy रहता है आराम से बड़े wheel लगे होते हैं इसके अंदर और जो max dry होता है max dry का option कपड़े जादा अच्छे सुखाने के लिए होता है company बोलती है कि max dry system इसके अंदर यूज हुआ है इसका जो inner spin tap होता है उसके अंदर कुछ अलग तरह का इसमें system दिया गया जिससे कपड़े जल्दी सूख जाते हैं और रस प्रूफ बोड़ी शौक प्रूफ बोड़ी कुस अलग अलग जो भी कह लिए आप कि करेंट वगरा नहीं लगेगा आपको इसमें और इजी टू यूज रहेगा आपके लिए कोई बच्चे भी चूँँ रहे हो या कोई ऐसा कुछ हो रहा हो तो आपको डरने की जर आसानी से धूल सकते हैं और हैवी लोड भी आपको उठा सकती क्योंकि 7.2 का इसके अंदर लोड है 7.2 kg के अंदर कंपनी आपको देती है तो वाटच मोटर की अच्छी लगी होई है कॉपर मोटर जिससे आपकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती कपड़े की इस्पिन म मशीन के मामले में सबसे पुरानी कंपनी मानी जाती है सबसे ओल्ड यह कंपनी है जो इसके जो वाशिंग मशीन के मामले में तरह तरह की डिफरेंट डिफरेंट चीजें लाती रहती है तो इस मशीन के अंदर भी कंपनी ने कोशिश करी है पूरी दूसरी के ब्रैंड से अ एप्रोक्स 11000 के अंदर आ जाती है आपको मिल जाती है कई बार सेल वगर आती रहती है तो 10,000 के भी आसपास मिल जाती है तो around 10,000-11,000 के आसपास ये मशीन आपको मिल जाएगी तो quality बहुत अच्छी है price range भी बहुत अच्छी है हर शीज service वगरा तो complete एक package है आप अगर वाश मशीन की नीड है और कुछ अलग तरह का गोल टप ड्राउं टप जाते हो तो आप इस मशीन की तरफ जा सकते हो आसानी से डिस्किप्शन के अंदर हमने इसका पूरा ब्रीफ डिस्किप्शन लिख के भी डग दिया है आप देख सकते हो गाइस और और बहुत ज्यादा जानकारी के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कर सकते हो गाइस लिंक आपको इंस्टाग्राम का मिल रहा है इंस्टाग्रा